ओके, तो अब जो है ये नॉन मेटल के केस में देख लो, आ, ये जो है one mole of gaseous atom जब इलेक्ट्रॉन को अब्जॉर्ब करता है तो ये एनायन बनाता है। और इस केस में अगर इलेक्ट्रॉन को अब्जॉर्ब कर रहे हैं, एनायन बना रहे हैं, तो इस केस में एनर्जी रिलीज होती है। रिमेंबर it, जब हम इलेक्ट्रॉन को लूज कर रहे हैं तो एनर्जी अब्जॉर्ब होती है, और जब हम इलेक्ट्रॉन को रिलीज कर रहे हैं, सॉरी इलेक्ट्रॉन को अब्जॉर्ब कर रहे हैं तो एनर्जी रिलीज होती है। ये इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कहा जाता है। अच्छा, कहीं कहीं कुछ कुछ रिएक्शंस में एनर्जी को अब्जॉर्ब भी करना पड़ता है, वो बात की बात है, उसको और डिटेल में बाद में बात करेंगे। अभी के लिए देख लो, अभी इस केस में जो है एनर्जी जो है रिलीज हो रही है और इन एनर्जी को कहा जाता है इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। इलेक्ट्रॉन एफिनिटी का मतलब लव फॉर इलेक्ट्रॉन्स, कितने ईजिली कोई इलेक्ट्रॉन एलिमेंट अब्जॉर्ब कर सकता है। ठीक है, तो अब ये इसको इलेक्ट्रॉन एफिनिटी कहा जाता है कि एनर्जी इस केस में रिलीज होती है जब इलेक्ट्रॉन अब्जॉर्ब होता है। तो, अ, it's best कि इलेक्ट्रॉन एफिनिटी मैक्सिमम हो, मैक्सिमम होगी तो ईजिली इलेक्ट्रॉन अब्जॉर्ब हो पाएगा और जितनी ज़्यादा एनर्जी रिलीज होगी उतना स्टेबल बॉन्ड बनेगा। ठीक है, थर्ड चीज़ देख लो। अब जब ये मेटल और नॉन मेटल कंबाइन हुआ, जब ये एनायन और कैटायन कंबाइन हुए ना, जब ये कैटायन और एनायन कंबाइन हुए गैशियस एटम में थे, तो इन्होंने एक कंपाउंड बनाया which is solid in state. और इसमें जो है, इस प्रोसेस में भी बहुत सारी एनर्जी रिलीज हुई, बहुत सारी, which is called lattice energy, lattice energy. Okay, ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई है। लैटिस एनर्जी या फिर इंथैल्पी बोल लो, इसको जो बोलना है बोल लो। हाँ, लैटिस एनर्जी या इंथैल्पी, इसका तो एक प्रॉपर डेफिनेशन ये हुआ, when one, one mole of ionic compound is formed from gaseous anion and gaseous cation, then amount of energy released is called lattice energy. ठीक है, इतनी बात समझ में आ गई, बहुत सिंपल सी डेफिनेशन है। अब इस चीज़ को ध्यान, more lattice energy more will be the stability, मतलब ionic bond उस केस में ज़्यादा स्टेबल होगा अगर ज़्यादा एनर्जी रिलीज हुई होगी तो। इतनी बात समझ में आ गई। एक क्वेश्चन है, बहुत सिंपल है, देख लो। एक क्वेश्चन है, जैसे N A F, N A C L, N A B R और एन ए आई, ये चार कंपाउंड्स हैं, किसका ionic bond सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होगा? तो हमेशा याद रखना ionic bond उस केसेस में स्ट्रॉन्ग होते हैं जहाँ पे हाईली मेटेलिक कैरेक्टर जो है, हाईली मेटेलिक कैरेक्टर है जिस एलिमेंट का, वो बॉन्ड फॉर्म कर रहा है हाईली नॉन मेटेलिक एलिमेंट्स के साथ। तो बॉन्ड हाईली मेटेलिक एलिमेंट और हाईली नॉन मेटेलिक एलिमेंट के बीच में जो बॉन्ड फॉर्म होता है that is सबसे स्ट्रॉन्ग ionic bond. अब इस केस में ज़रा ध्यान देना, ये जो मेटल वाला पोर्शन है सोडियम सोडियम सोडियम, ये तो एक कॉमन है, ग्रुप वन का है, और अब क्योंकि एक ही मेटल है, कॉमन है, तो इस पे हम ध्यान नहीं देंगे, तो हम ध्यान किस पे देंगे, नॉन मेटल वाले पोर्शन में। तो एन ए तो बहुत ही हाईली मेटेलिक होता है, ठीक है। अब F C L B R I में कौन सा नॉन मेटेलिक सबसे ज़्यादा होगा, तो जो नॉन मेटेलिक कैरेक्टर है वो डिक्रीजेज डाउन द ग्रुप, नीचे नीचे जाता है जब, तो वो non metallic character decreases down the group. तो यहाँ पे एफ के केस में नॉन मेटेलिक कैरेक्टर सबसे ज़्यादा है, तो इसका ionic bond भी सबसे ज़्यादा होगा, फिर इससे कम इसका, फिर इससे कम इसका, फिर इससे कम इसका, ठीक है। इतनी बात समझ में आ गई है। अच्छा, अब एक चीज़ और देखो, यहाँ पे एनसीईआरटी में देखा है रॉक सॉल्ट स्ट्रक्चर दिया हुआ है NaCl का। तो एक मो, वन मोल ऑफ NaCl में जो होते हैं ना, इतने मॉलिक्यूल्स ऑफ NaCl होता है। तो ये जो है NaCl का स्ट्रक्चर है, this is rock salt structure. और इसमें जो है मैंने यहाँ पे सोडियम को बाय सर्कल रिप्रेजेंट किया है, क्लोरीन को स्क्वायर फॉर्म में। तो इस तरीके से एक क्यूब लाइक स्ट्रक्चर होता है और कोनों में जो है, जैसे कि यहाँ पे अगर क्लोरीन है तो इसके यहाँ पे एक सोडियम होगा, फिर या इससे सोडियम से क्लोरीन बाउंड होगा, क्लोरीन से सॉरी हाँ क्लोरीन से सोडियम, फिर इस तरीके से बॉन्ड्स फॉर्म होंगे, ये ionic बॉन्ड्स फॉर्म हुए होंगे। तो इस तरीके का वन मोल ऑफ NaCl का रॉक सॉल्ट स्ट्रक्चर है, ठीक है। अच्छा, इसको लैटिस भी बोला जाता है इस थ्री डी स्ट्रक्चर को। अ, एक और चीज़ मेरे को बतानी थी, हाँ, इसमें अरेंजमेंट ऑफ कैटायंस और एनायंस हुआ है, वही मतलब sodium is cation, chlorine is anion, तो इस तरीके से रिप्रेजेंटेशन हुआ है। और, और क्या चीज़ थी, हाँ, जो ionic bond होता है अब सबसे ज़्यादा स्टेबल होते हैं जब आयनाइजेशन एनर्जी लेस होती है, मतलब इलेक्ट्रॉन ईजली रिलीज़ कर दे, जितनी कम आयनाइजेशन एनर्जी होगी मतलब उतना कम मेहनत लग रहा है इलेक्ट्रॉन को रिलीज़ करने में। सेकंड, इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी ज़्यादा होनी चाहिए, मतलब ईजली इलेक्ट्रॉन वो अटेन कर लेना चाहिए, ईजली इलेक्ट्रॉन के साथ को अब्जॉर्ब कर लेना चाहिए, गेन कर लेना चाहिए, ठीक है। तो electron gain enthalpy should be more negative, ज़्यादा रिलीज होनी चाहिए और लैटिस इंथैल्पी भी ज़्यादा होनी चाहिए। जितना ये ज़्यादा होंगी उतनी ionic bond जो फॉर्म होगी वो ज़्यादा स्टेबल होगी।
<clears throat> एक यहाँ पे मैंने बताया था एक्सेप्शंस एवरीवेयर, तो एन एच फोर भी एक एक्सेप्शन है, इसमें दोनों जो एलिमेंट्स हैं नॉन मेटेलिक है और still they form ionic bonds. अच्छा, यहाँ पे ये जो था एक देख लो ज़रा फिर से एन ए सी एल का एक किस तरीके से फॉर्म होता है कंपाउंड। सोडियम जो है गैशियस एटम में एटम होता है, one mole of sodium in gaseous state releases an electron, ठीक है। तो इसमें जो आयनाइजेशन एनर्जी इन्वॉल्व होगी that is four ninety five point eight kilo joule per mole. यहाँ क्लोरीन जो है that will absorb an electron, और इसमें जो इंथैल्पी इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी जो होगी that will be minus three forty eight point seven kilo joule per mole. Negative में है मतलब exothermic react electron sorry energy release कर रहा है, ठीक है, समझ में आ गई थी बात। तो फाइनली जब ये कंपाउंड बनाएगा, एन ए सी एल बनाएगा, तो लैटिस एनर्जी रिलीज होगी, तो which will be seven eighty eight kilo joule per mole. तो ये जो, जो आयनाइजेशन एनर्जी और इलेक्ट्रॉन गेन इंथैल्पी के बीच का जो डिफरेंस है that will be one forty seven point one kilo joule per mole plus में है, और इतना मतलब कम है सिस्टम में एनर्जी, इस पूरे रिएक्शन में इतनी कम पड़ रही है एनर्जी, तो लैटिस एनर्जी जो है इसको कंपनसेट कर देगा, इतनी फॉर्म में होगी। <clears throat> तो ये बात का ध्यान रखें, energy release is more than energy absorb. पूरे रिएक्शन में जितनी एनर्जी ज़्यादा रिलीज होती है और एनर्जी अब्जॉर्ब कम होती है इसके कंपैरिजन में, ठीक है। कोई चीज़ है, ठीक है, that's it.